Hello friends, this is Divya, welcome back to the channel once again. Hope करती हूँ आप सब लोग एकदम अच्छे से होंगे, खुश होंगे, सेहतमंद होंगे। मैं बहुत दिनों से सोच रही थी कि आप लोगों के साथ अपना ये जो अपार्टमेंट है इसका टूर शेयर करूँ। वैसे तो ये Rental apartment है, हम लोग यूएसए के कोलोराडो के Rental apartment में रहते हैं। इवन दो मैं सोच रही थी कि आप लोगों के साथ एक बार शेयर करती हूँ, सो that उससे होगा क्या कि मैं जितने भी अपनी व्लॉगिंग करती हूँ तो मैं आपके साथ अच्छे से कनेक्ट कर पाऊँगी और इवन आप भी मेरे साथ अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे। तो बस आज की ये जो वीडियो है ये मेरे Rental apartment tour की है। तो हम लोगों का घर फर्स्ट फ्लोर पर है, तो मैं स्टेयर से चढ़ते हुए अपने घर की तरफ ही जा रही हूँ। और हमारा जो घर है वो टू बी एच के है, इसमें टू बेडरूम है, लिविंग रूम है और टू लेट बाथ है। तो अब बस मैं अपने घर पर एंटर कर रही हूँ। This is our main door. Main door के साइड में जो ये राइट हैंड साइड आपको दिख रहा है ये है हमारा लिविंग रूम। तो उसी से कनेक्टेड यहाँ पे हमारा डाइनिंग भी है और उसी से कनेक्टेड हमारा यहाँ पे किचन भी है। आप इस तरह से समझ लीजिएगा कि एक बड़े हॉल को इन लोगों ने तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। तो एक में तो हमने अपना लिविंग रूम बना रखा है, साइड में बना रखा है डाइनिंग और साइड में हमारा किचन भी है। और इन तीनों के बीच में एज सच कोई भी डोर इन लोगों ने नहीं दिया है। तो ये हमारा एंट्री करते ही राइट हैंड साइड जो आपको दिख रहा है ये है हमारा लिविंग रूम। इसमें एज सच बहुत ज़्यादा फर्नीचर नहीं डाला हुआ है, बस सोफ़ा है, चेयर्स हैं, ऑटोमैन है, टीवी है और दो कॉर्नर टेबल्स हैं। बस इतना ही लिविंग रूम में मैंने सेटअप किया हुआ है। इवन अभी हम लोगों ने सेंटर टेबल भी नहीं ले रखी है। तो बस मेन गेट के राइट हैंड साइड ये तीन इस तरीके से कंपार्टमेंट है, living room, dining and kitchen. अब मैं आप लोगों को लेकर के चलती हूँ मेन गेट के just left hand side. Main gate के लेफ्ट हैंड साइड आपको तीन डोर दिख रहे होंगे। तो सबसे पहले मैं आपको फ्रंट वाला डोर दिखाती हूँ। फ्रंट वाले क्लोजेट में मैंने अपने हस्बैंड के क्लोथ ऑर्गेनाइज कर रखे हैं। तो यहाँ पे एज सच मेरे पास कोई अलमीरा नहीं है, लेकिन मैंने अमेज़ॉन से इस तरीके से ये हैंगिंग वाली अलमीरा जैसी कुछ खरीद रखी हैं। तो इसमें ही मैंने अपने हस्बैंड के क्लोथ ऑर्गेनाइज कर रखे हैं। तो ऐसी मैंने इस वाले क्लोजेट में दो, अ, रैक्स हैंग कर रखी हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से क्लोथ ऑर्गेनाइज हो जाते हैं और बाकी ऊपर की साइड कुछ मिसलेनियस स्टफ रखा हुआ है। और ये जो राइट वाला डोर है इसमें इस तरीके के कुछ मशीनरी लगी हुई है। I think ये वाटर टैंक्स हैं, तो इसमें तो ऐसा सामान रखने का कुछ ज़्यादा बनता भी नहीं है।
और ये जो लेफ़्ट वाली क्लोजेट है, ये एज सच कोई क्लोजेट नहीं है, ये वॉशर ड्रायर है, पर इसको मैंने शू रैक रखने के लिए यूज़ किया हुआ है। साथ में एक रैक और है जिसमें कुछ मिसलेनियस स्टफ़ रखा हुआ है और इसमें ना ऊपर की साइड दो रैक्स दे रखी हैं, उसमें भी हमने अपना कुछ मिसलेनियस स्टफ़ रखा हुआ है। एज you can see मैंने यहाँ पर बास्केट में इस तरीके से सामान को अरेंज कर रखा है। तो वॉशर ड्रायर को भी एज अ स्टोर मैंने यूज़ कर रखा है। लिविंग रूम में ही जब हम थोड़ा सा आगे की साइड बढ़ेंगे ना तो बिल्कुल जस्ट सोफे के सामने ही आ जाती है हमारी किचन, जो कि ओपन है, उसमें एज सच कोई डोर नहीं है। और छोटी सी किचन है, एज सच बहुत ज़्यादा बड़ी किचन भी नहीं है। किचन का जो डिटेल टूर है वो मैं आपको कभी किसी नेक्स्ट ब्लॉग में कराऊंगी। तो ये जो लिविंग रूम की टीवी वाली वॉल है ना, उससे ही कनेक्टेड हमारी किचन है, जहाँ पे कि मैंने ओटोमेन को प्लेस किया हुआ है। सो फ्रेंड्स, लिविंग रूम और किचन से जब थोड़ा सा आगे की तरफ जाते हैं, चाहे आप लिविंग रूम से चले जाएं चाहे किचन से चले जाएं, तब इससे ही कनेक्टेड आ जाता है मेरा डाइनिंग एरिया। इसमें भी एज सच कोई डोर नहीं है। तो इस जगह मैंने अपना डाइनिंग सेटअप भी किया हुआ है। साथ में आपको कॉर्नर में टेम्पल भी दिख रहा होगा। सो फ्रेंड्स, ये वही जगह है जहाँ पर मैं अपने लड्डू गोपाल जी को स्नान कराती हूँ, कभी डाइनिंग टेबल पर, कभी मैं किचन टॉप पर भी कराती हूँ। और क्योंकि इस डाइनिंग में हमने अपना टेम्पल भी प्लेस करा हुआ है, तो यहाँ पर आपको एक छोटी सी राधा कृष्ण जी की ऊपर तस्वीर भी दिख रही होगी। ये मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर करी थी। तो ये देखिए, ये है टेम्पल और इसके नीचे एक छोटा सा कॉर्नर लगा रखा है, मतलब कॉर्नर टेबल जैसा है, जिसमें कि भगवान जी का ही स्टफ रखा हुआ है। और टेम्पल के ही जस्ट बराबर में आपको ये डोर दिख रहा होगा, साथ में ब्लाइंड भी दिख रही होगी। तो यहाँ पर एक बालकनी भी दी हुई है। अभी तो मैं आपको बाहर जाके नहीं दिखा पाऊंगी क्योंकि अभी बहुत हो रहा है ठंडा, लेकिन हाँ मैं आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर भी बस दो चेयर और एक छोटी सी टेबल डाली हुई है। समर्स में कभी बैठकर चाय वगैरह पीने में बड़ा अच्छा लगता है। बालकनी के गेट के पास एक वेइंग मशीन और फ्रूट बास्केट भी रखी हुई है। किचन को अगर डाइनिंग की साइड से देखेंगे तो कुछ इस तरीके का दिखता है और यहाँ पर fridge, oven, microwave, dish washer सभी फैसिलिटीज़ दी हुई हैं किचन के अंदर ही। Now I am again at the main door. तो मेन डोर के राइट हैंड साइड मैंने आपको पूरा दिखा दिया, लेफ्ट हैंड साइड के क्लोजेट्स भी दिखा दिए। अगर मैं बिल्कुल सामने जाती हूँ तो आपको ये डोर दिख रहा होगा। ये बच्चों का बेडरूम है जो कि किचन यानी कि आगे वाले एरिया से लगा हुआ है और बच्चों के बेडरूम से ही लगा हुआ एक टॉयलेट भी है जिसके कि दो गेट हैं। ये बाहर वाला गेट है और एक गेट इसका अंदर की साइड भी है। तो चाहे तो आप अंदर से भी आ सकते हैं, चाहे आप बाहर से भी आ सकते हैं। और ये वही बाथरूम है जहाँ पर कि मैं आपको कई बार अपने स्किन केयर और मेकअप की वीडियोस बता चुकी हूँ। और यहाँ पे बाथरूम में बाथ टब भी अटैच है। तो ये जो सामने आपको कर्टेन दिख रहा है, ये बाथ टब का कर्टेन है। तो चलिए मैंने इस गेट से एंट्री करी थी, अब मैं आपको दूसरे गेट से बच्चों के बेडरूम को दिखाती हूँ। तो ये है हमारे बच्चों का बेडरूम। इसका गेट बिल्कुल बाथरूम के गेट के सेंटर में है। दोनों बाथरूम के जो दो डोर्स हैं उनके सेंटर में है। तो बस मैंने यहाँ पे लेफ़्ट हैंड साइड अपने हस्बैंड की table chair, office table chair को प्लेस किया हुआ है, बच्चों की स्टडी टेबल चेयर को प्लेस किया हुआ है। और ये है दोनों बच्चों का बेड। एज सच अभी हमने कोई बेड नहीं परचेज़ किया है। हमने क्या किया है, केवल एक फ्रेम ले रखा है, उसके ऊपर हमने मैट्रेस को प्लेस किया हुआ है, एज you can see. और यहाँ पे बच्चे अपना जंपिंग करते हैं। ये है बच्चों का जंपिंग करने का एरिया, सामने रखा हुआ है ह्यूमिडिफायर बच्चों के लिए। और बच्चों वाले रूम में ना इस तरीके से यहाँ पे एक स्पेस दी हुई है। वैसे तो इस स्पेस को बहुत अच्छे से डेकोरेशन के लिए यूज़ किया जा सकता है, लेकिन मैंने जैसा आपको पहले भी बताया, मेरे पास एज सच कोई अलमीरा अभी नहीं है क्लोथ को अरेंज करने के लिए। तो इस वाली स्पेस में मैंने भव के विंटर्स के क्लोथ अरेंज किए हुए हैं। ऊपर की बास्केट में स्वेटर, देन दोनों बास्केट जो हैं उसमें फुल टी शर्ट वुलन, और नीचे की जो दो बास्केट हैं उसमें मैंने भव के जो फुल वुलन लोअर्स होते हैं वो डाले हुए हैं। और बस भव के जहाँ मैंने वुलन क्लोथ अरेंज किए हुए हैं उसी के पास लगा हुआ है ये क्लोजेट। ये देखिए यहाँ पे ये है क्लोथ भव के और यहाँ पे है क्लोजेट। तो यहाँ पर भी बस बच्चों के कुछ कपड़े अरेंज किए हुए हैं बास्केट में, जैसे भव के यहाँ पे हाफ टी शर्ट्स अरेंज करी हैं, सामने यतका की जो आने जाने की फ्रॉक्स हैं, एक साइड में बास्केट में यतका के कपड़े अरेंज किए हुए हैं और कुछ बॉक्सेस में बच्चों के टॉयज़ अरेंज किए हुए हैं, जैसा कि आपको ऊपर दिख रहा है ये बोर्ड गेम्स हैं। और बच्चों की विंटर्स की जैकेट्स भी राइट हैंड साइड साइड में ही हैंग कर रखी हैं। एक दो ड्रॉर्स में बच्चों की बुक्स अरेंज कर रखी हैं, जैसा आपको यहाँ पर दिख रहा होगा यतका हिंदी क्लास स्टफ, तो इसमें यतका की हिंदी क्लास की जितनी भी बुक्स कॉपीज हैं वो रख रखी हैं। इसी तरीके से अलग-अलग डिवाइड कर रखा है।
तो अब बस इस सामने वाले डोर से मैं बाहर निकली आई हूँ, जो कि बच्चों वाला रूम था, और I am again at the living room, जहाँ चलिए अब मैं आपको अपने लिविंग रूम में से दूसरे बेडरूम में लेकर चलती हूँ, जो कि है मास्टर बेडरूम। तो मास्टर बेडरूम हमारा राइट हैंड साइड, ये जो आपको डोर दिख रहा है ये है हमारा मास्टर बेडरूम। तो किचन के लेफ़्ट हैंड साइड है बच्चों का बेडरूम और किचन से जो राइट हैंड साइड है वो है हमारा मास्टर बेडरूम। मास्टर बेडरूम में एंटर करते ही राइट हैंड साइड मैंने अपना बेड प्लेस किया हुआ है। तो ये जो बेड है ये एज सच कोई बेड नहीं है, बस हमने किंग साइज़ का एक फ्रेम ले रखा है और उसी के ऊपर हमने किंग साइज़ का मैट्रेस प्लेस किया हुआ है और साइड में ये नाइट स्टैंड लगा रखे हैं और राइट हैंड साइड एक ऑफ़िस चेयर भी है ब्लैक कलर की, जिस पे कभी कभी मैं टावल्स वगैरह ड्राई करने के लिए डाल देती हूँ। क्योंकि बेडरूम में भगवान जी की जो तस्वीरें होती हैं उनको लगाने के लिए मना किया जाता है, तो डेकोर के लिए मैंने एक सिंपल सी सीनरी लगा रखी है। राइट साइड वाली जो जो वॉल है इस पर बहुत बड़ी विंडो दे रखी है और इस पर मैंने एज सच बहुत ज़्यादा सामान नहीं रखा है, बस एक ऑटोमैन रखा हुआ है और एक ये स्टेप स्टूल है और इससे जो ये कनेक्टेड वॉल है इस पर मैंने अपने कुछ क्लोथ अरेंज किए हुए हैं इन बास्केट में। और ये जो आपको गेट दिख रहा है इसमें इन लोगों ने टॉयलेट अटैच दिया हुआ है और इस वॉल पर मैंने एक आयरन टेबल भी रख रखी है। अब बस ये जो लास्ट वॉल है जो कि डोर से कनेक्टेड है, तो यहाँ पर दे रखा है क्लोजेट। ये पर्सनली बस मेरा ही क्लोजेट है, तो सामने मैंने अपने आने जाने के कपड़े हैंग आउट किए हुए हैं, जैसे आने जाने के टॉप, ड्रेसेस और साइड में ये जो आपको बास्केट्स दिख रही हैं इनमें मैंने अपने रेगुलर कपड़े प्लेस किए हुए हैं। तो बस दोनों साइड मैंने इस तरीके की चार या पांच बास्केट रख रखी हैं जिन पर कि मैंने अपने रेगुलर क्लोथ अरेंज किए हुए हैं। बाकी अपनी सोसाइटी का टूर तो मैं आपको ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ अपने व्लॉग्स के थ्रू। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Become a part of our family. Thank you.